Hello everyone, welcome to Wifi Education. Wifi Education के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे DELHI POLICE CONSTABLE का जो एग्ज़ाम हुआ है 28 नवंबर 2020 को तीन Shifts में, तीनों शिफ्टों के जितने भी जीए और कंप्यूटर के क्वेश्चंस होंगे इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसलिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना है ताकि जो भी स्टूडेंट्स DELHI POLICE CONSTABLE EXAM की तैयारी कर रहे हैं उनके पास ये वीडियो पहुंच सके। इसमें जो भी क्वेश्चंस इंक्लूड किए जाएंगे वो 100% रियल और ऑथेंटिक क्वेश्चन होंगे, वही क्वेश्चंस होंगे जो स्टूडेंट्स के द्वारा व्हाट्सएप के माध्यम से सेंड किए गए होंगे। अगर आपके पास इनके अलावा क्वेश्चंस हैं तो आप मुझे व्हाट्सएप पर सेंड कर सकते हो चौरासी तीन सौ अठहत्तर चौरंजा जीरो उनानवे, यह है व्हाट्सएप नंबर। इस पर अदर क्वेश्चन जो हैं वो आप सेंड कर सकते हो। सो अब ज़्यादा विलंब ना करते हुए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले डिस्कस करते हैं जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन पूछा गया था, which of the following team won the first Indian Premier League title in 2008। 2008 में जो पहला इंडियन प्रीमियर लीग का जो टाइटल हुआ था इसको किसके द्वारा जीता गया था? इसको जीता गया था राजस्थान रॉयल्स के द्वारा। ये आप याद रखें, राजस्थान रॉयल्स। इसके अलावा आप ये भी याद रखें जो इंडियन प्रीमियर लीग 2020 में हुआ है इसको होस्ट किया है यूएई ने, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने, और इसको जीता है मुंबई इंडियंस ने, मुंबई इंडियंस। और जो रनर्स अप टीम रही है वो रही है दिल्ली कैपिटल्स, दिल्ली कैपिटल्स। इसके अलावा आपसे पूछा जा सकता है कि ऑरेंज कैप किसे दिया गया है। ऑरेंज कैप उसको मिलता है जिसके द्वारा मोस्ट नंबर ऑफ रन्स बनाए जाते हैं, उनको दिया जाता है ऑरेंज कैप। ये मिला है के एल राहुल को, के एल राहुल। और मोस्ट विकेटर जो होते हैं यानी जिसके द्वारा सबसे ज़्यादा विकेट्स ली जाती हैं उनको दिया जाता है पर्पल कैप। ये दिया गया है कागिसो रबाडा को, कागिसो रबाडा। ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, which of the following is the hosting city of the Commonwealth Games in 2022। 2022 में जो कॉमनवेल्थ गेम्स होंगे इसको कौन सा सिटी है, सिटी है जो होस्ट करेगा? इसको होस्ट करेगा बर्मिंघम। बर्मिंघम सिटी जो है ये लोकेटेड है इंग्लैंड में, ये सिटी है इंग्लैंड का, यहाँ पे होंगे कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में। इसके अलावा आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि 2018 वाले कहाँ हुए थे? ये हुए थे गोल्ड कोस्ट में, जो कि एक सिटी है ऑस्ट्रेलिया का। ये भी आप याद रखें, Gold Coast Australia. Next question पूछा गया था third number question, in case of population, यानी पॉपुलेशन के केस के अकॉर्डिंग कौन सा स्टेट है इंडिया का जिसमें सबसे छोटा माना जाता है, ये स्टेट कौन सा है? ये स्टेट है सिक्किम। सिक्किम की पॉपुलेशन सबसे कम है, ये आप याद रखें। अगर बात करें हम यूटी की, यूनियन टेरिटरी जो है सबसे स्मॉलेस्ट है वो है लक्षद्वीप, ये याद रखें आप, ये है अकॉर्डिंग टू पॉपुलेशन। अगर बात करें हम अकॉर्डिंग टू एरिया, एरिया के अकॉर्डिंग सबसे जो छोटा राज्य है वो है गोवा, ये आप याद रखें। गोवा जो है यह है सबसे छोटा राज्य एज पर एरिया, ये आप याद रखें। क्षेत्रफल के हिसाब से जो छोटा राज्य है वो है गोवा, इसको कंफ्यूज नहीं करना है सिक्किम के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था which of the following city will be the hosting city of 2024 summer Olympics. Summer Olympics जो होंगे 2024 में, इसको कौन सा सिटी है जो होस्ट करेगा? ये सिटी है पेरिस। पेरिस जो है ये है सिटी फ्रांस का, उसमें सिटी पूछा गया था, उसका आंसर था पेरिस। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था डैन डेविड प्राइज जो है 2020 ईयर के लिए जेंडर इक्वालिटी के लिए वो किसे मिला है? ये दो लोगों को मिला है जेंडर इक्वालिटी के लिए। मैं आपको बता दूं तीन कैटेगरी में डैन डेविड प्राइज दिया जाता है हर साल। ये तीन कैटेगरीज कौन-कौन सी हैं? एक तो है जेंडर इक्वालिटी, जो एग्जाम में एक्चुअल क्वेश्चन पूछा गया था, ये दिया गया है दो लोगों को, एक तो है गीता सेन, एक है डेबोरा दिनीज। इन दोनों को दिया गया है जेंडर इक्वालिटी के लिए डैन डेविड प्राइज 2020 में। इसके अलावा कल्चरल प्रिजर्वेशन एंड रिवाइवल के लिए दिया गया है लोनी जी बंच थर्ड को और, अ, बारबरा, अ, क्रिशन ब्लाट और गिम्बलेटा, इन तीनों को दिया गया है ये अवार्ड, जिसको बोलते हैं Dan David prize cultural preservation and revival के लिए। एक होती है कैटेगरी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये दिया गया है दो लोगों को, डेमिस हसाबिस और एमनॉन शशुआ, इन दोनों को दिया गया है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए डैन डेविड प्राइज 2020 ईयर के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था which of the following become the first ever musician to be awarded Bharat Ratna, यानी पहले म्यूजिशियन कौन बने हैं जिनको भारत रत्न अवार्ड दिया गया था? ये हैं मदुरई यानी एम एस सुब्बालक्ष्मी जो हैं, इनको दिया गया था, ये पहली म्यूजिशियन बनी हैं जिनको भारत रत्न अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है। इसलिए राइट आंसर था इस क्वेश्चन का M S Subbulakshmi. Next question पूछा गया था in which year the foreign exchange reserve crossed U, U S T four hundred billion dollar, यानी किस ईयर में भारत का जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व था इसके द्वारा क्रॉस किया गया था 400 बिलियन डॉलर से क्रॉस हो गया था, किस ईयर में हुआ था? ये हुआ था 2018 में। इसके अलावा 2020 में ये क्रॉस हो चुका है 500 बिलियन डॉलर से, यानी इंडिया का जो प्रेजेंट टाइम में जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है वो है 500 बिलियन डॉलर से ज़्यादा, ये भी आप याद रखें। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा गया था टेम्पल से, कामाख्या टेम्पल जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है? कामाख्या टेम्पल जो है ये लोकेटेड है असम में, ये आप याद रखें असम। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था जीएसटी कब इंप्लीमेंट किया गया था? जीएसटी जो है इसको इंप्लीमेंट किया गया था 1 जुलाई 2017 को, 1 जुलाई 2017। इसके अलावा जो पहला देश था जिसके द्वारा जीएसटी को इंप्लीमेंट किया गया था वो देश था फ्रांस, ये भी पूछा जा सकता है, ये भी आप याद रखें फ्रांस। एक बुक के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था overdraft saving the Indian saver, इस बुक के ऑथर बेसिकली पूछा गया था। इस बुक को लिखा है उर्जित पटेल ने। उर्जित पटेल जो कि फॉर्मर गवर्नर रह चुके हैं आरबीआई के, इनके द्वारा बुक लिखी गई थी overdraft saving the Indian saver.
अभी जो प्रेजेंट टाइम में जो आरबीआई के गवर्नर है वो हैं शक्तिकांत दास, शक्तिकांत दास। और इनके आगे चार डेप्यूटी गवर्नर होते हैं, ये भी आप याद रखिए, चार डेप्यूटी गवर्नर होते हैं इनके आगे आरबीआई के गवर्नर के आगे। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा गया था, कलमकारी जो है ये हैंड पेंटेड है, यानी हैंड पेंटिंग है, हाथों से बनाई जाने वाली पेंटिंग है। इस ये जो किस एस, राज्य से एसोसिएट है? कलमकारी जो है ये एसोसिएट है आंध्र प्रदेश से, यानी कलमकारी जो है ये टाइप पेंटिंग है किस राज्य की है? ये है आंध्र प्रदेश की। ये बेसिकली क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, India share largest international boundary with which country, यानी इंडिया के द्वारा लार्जेस्ट इंटरनेशनल बॉर्डर जो है वो किस देश के साथ शेयर किया जाता है? ये है बांग्लादेश। अप्रॉक्सीमेटली चार हज़ार संतानवे किलोमीटर जो है वो बॉर्डर शेयर किया जाता है इंटरनेशनल लेवल का बांग्लादेश के साथ। अगर पूछा जाए सबसे छोटा जो बॉर्डर है वो किस देश के साथ शेयर किया जाता है, उसका आंसर होगा अफगानिस्तान, ओनली 106 किलोमीटर का, ओनली 106 किलोमीटर। एक क्वेश्चन पूछा गया था, कौन सा जो रिलीजन है, कौन सा धर्म है जो कि अकबर के द्वारा स्टार्ट किया गया था? ये था दीन ए इलाही। दीन ए इलाही जो धर्म है इसको स्टार्ट किया गया था अकबर। अकबर जो है ये अनपढ़ राजा था, ये आप याद रखें। आपसे पूछा जाता है कौन सा राजा था जो कि इलिटरेट था, यानी अनपढ़ था, वो था अकबर। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा गया था ऑस्ट्रेलियन ओपन के साथ। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 में पूछा गया था वुमेन्स कैटेगरी में किसने जीता है, वो जीता है सोफिया केनिन ने। सोफिया केनिन के द्वारा जीता गया है वुमेन्स कैटेगरी में ऑस्ट्रेलियन ओपन। यहाँ पे वुमेन्स पूछा गया है, मेंस भी आपसे पूछा जा सकता है। मेंस कैटेगरी में जो जीता है वो जीता है नोवाक जोकोविच ने, और इनकी जो कंट्री है वो है सर्बिया। सर्बिया देश से बिलोंग करते हैं नोवाक जोकोविच। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था दांडी मार्च के बारे में। एक क्वेश्चन आया था दांडी मार्च के बारे में। ये जो दांडी मार्च था ये चला था 12 मार्च 1930 से लेकर 6 अप्रैल 1930 तक, और ये कहाँ से स्टार्ट किया गया था? साबरमती से स्टार्ट किया गया था, जो कि लोकेटेड है गुजरात में। गुजरात में एक जगह है जिसका नाम है साबरमती, यहाँ से इस दांडी मार्च को गांधी जी के द्वारा स्टार्ट किया गया था। ये भी पूछा जा सकता है किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था, उसका आंसर होगा महात्मा गांधी जी। जलियांवाला बाग मैसेकर जो हुआ है ये कब हुआ था, ये बेसिकली क्वेश्चन पूछा गया था। ये हुआ था 13 अप्रैल 1919 को। 13 अप्रैल 1919 को हुआ था जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। इसके जो ऑर्डर दिए गए थे वो दिए गए थे जनरल डायर के द्वारा। ये कहाँ हुआ था? ये हुआ था अमृतसर में। अमृतसर में हुआ था, जो कि लोकेटेड है पंजाब में। इसके लिए ऑर्डर दिए गए थे जनरल डायर के द्वारा। नेक्स्ट एक पूछा गया था सैटेलाइट के रिलेटेड क्वेश्चन, एपस्टार। एपस्टार जो है, एपस्टार सिक्स डी बेसिकली सैटेलाइट का नाम पूछा गया था। ये कौन से देश का सैटेलाइट है? ये है चाइना का। चाइना का एक सैटेलाइट पूछा था जिसका नाम था एपस्टार सिक्स डी, चाइना। एक क्वेश्चन पूछा गया था स्क्रिप्ट से, गुरुमुखी स्क्रिप्ट जो है, गुरुमुखी लिपि जो है, इसको किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था, यानी फादर ऑफ गुरुमुखी स्क्रिप्ट जो है वो किसे कहा जाता है? ये है सिखिज्म के सेकंड गुरु जिनका नाम है श्री गुरु अंगद देव जी। श्री गुरु अंगद देव जी के द्वारा गुरुमुखी स्क्रिप्ट को स्टार्ट किया गया था, ये आप याद रखें। श्री गुरु अंगद देव जी जो सिखिज्म के पहले गुरु थे वो थे श्री गुरु नानक देव जी। श्री गुरु नानक देव जी, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, सो याद रखिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था एंथ्रेक्स वैक्सीन जो है इसको किसके द्वारा डिस्कवर किया गया था? एंथ्रेक्स वैक्सीन जो है इसको डिस्कवर किया गया था लुइस पास्चर के द्वारा, लुइस पास्चर। एक क्वेश्चन पूछा गया था शोभना नारायणन जो हैं ये किस डांस से एसोसिएट हैं? शोभना नारायणन का जो डांस है वो कौन सा है? ये है कथक। काफ़ी स्टूडेंट बोल रहे थे कि शोभा नायडू पूछा गया है। अगर पूछा गया था शोभा नायडू तो आपका आंसर था कुचिपुड़ी। अगर पूछा गया था शोभना नारायण तो आपका आंसर था कथक। कथक जो है ये फेमस डांस है यूपी का, उत्तर प्रदेश का, ये आप याद रखें। शोभा नायडू का जो डांस है वो है कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी डांस जो है वो है आंध्र प्रदेश का, ये भी आप याद रखें, आंध्र प्रदेश। एक क्वेश्चन पूछा गया था स्वराज पार्टी को लेके। स्वराज पार्टी जो है इसको दो लोगों ने स्टार्ट किया था 1923 में, सी आर दास और मोतीलाल नेहरू। मोतीलाल नेहरू और सी आर दास के द्वारा स्टार्ट किया गया था स्वराज पार्टी को 1923 में। एक क्वेश्चन पूछा गया था in which state maximum number of seats in Rajya Sabha. Rajya Sabha में यानी अपर हाउस में किस राज्य में सबसे ज़्यादा सीट्स हैं? ये हैं यूपी में। यूपी में कितनी हैं? ये हैं 31। और लोकसभा की जो टोटल सीट्स हैं वो हैं यूपी में 80 और विधानसभा की जो सीट्स हैं टोटल वो हैं 404। 404 सीट्स हैं विधानसभा की, लोकसभा की 80 80 और जो राज्यसभा है इसकी जो सीट्स हैं वो हैं टोटल 31। सबसे ज़्यादा राज्यसभा में भी, लोकसभा में भी और विधानसभा में भी, तीनों चीज़ों में जो सबसे ज़्यादा जो सीट्स हैं वो हैं यूपी में, उत्तर प्रदेश में, ये आप याद रखें। एक क्वेश्चन पूछा गया था सबसे पुराना जो हाई कोर्ट है, उच्च न्यायालय है, वो कौन सा है? यह है Kolkata high court. Kolkata high court कब बना था? यह बना था 2 जुलाई अठारह सौ बासठ को। 2 जुलाई अठारह सौ बासठ को बना था जो कोलकाता हाई कोर्ट बना था। ये सबसे पुराना हाई कोर्ट है, ये आप याद रखें। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा गया था वाइस प्रेसिडेंट को लेके। वाइस प्रेसिडेंट जो हैं ये किस सदन के एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं? ये होते हैं राज्यसभा के। राज्यसभा के एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं जिनका नाम होता है वाइस प्रेसिडेंट। प्रेजेंट में जो वाइस प्रेसिडेंट है इंडिया के वो हैं वेंकैया नायडू। वेंकैया नायडू जो हैं ये हैं thirteenth vice president of India. और जो प्रेजेंट में जो हमारे राष्ट्रपति हैं वो हैं रामनाथ कोविंद। रामनाथ कोविंद जो हैं ये हैं फोर्टीन्थ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ये आप याद रखिए फोर्टीन्थ प्रेसिडेंट। एक क्वेश्चन पूछा गया था बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी को लेके। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जो है इसको किसके द्वारा एस्टेब्लिश किया गया था? बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी को बनवाया था मदन मोहन मालवीय ने। मदन मोहन मालवीय के द्वारा एस्टेब्लिश करवाया गया था बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी को। In which state has the highest per capita income, यानी इंडिविजुअल लेवल पर सबसे जो ज़्यादा हाईएस्ट पर कैपिटा इनकम है वो किस राज्य की है? ये है गोवा राज्य की, गोवा जो सबसे छोटा राज्य भी है। एक क्वेश्चन पूछा गया था, एक बुक और पूछी गई थी प्लेइंग it my वे, इस बुक को किसके द्वारा लिखा गया था? इस बुक को लिखा गया था बोरिया मजूमदार के द्वारा। और ये जो ऑटोबायोग्राफी है किस फेमस पर्सनैलिटी की है? ये है सचिन तेंदुलकर। सचिन तेंदुलकर जो है इनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम है प्लेइंग it my वे और इनके द्वारा ये बुक बोरिया मजूमदार के साथ मिलकर लिखी गई है। सचिन तेंदुलकर और बोरिया मजूमदार के द्वारा इस बुक को लिखा गया है प्लेइंग it my way.
एक क्वेश्चन पूछा गया था फेडरेशन कप से। फेडरेशन कप जो है ये किस गेम से एसोसिएट है? ये डील करता है फुटबॉल से। फुटबॉल से डील करता है एक कप जिसका नाम है फेडरेशन कप। एक पूछा गया था फेड कप। काफ़ी स्टूडेंट बोल रहे थे कि फेड कप पूछा गया, काफ़ी स्टूडेंट बोल रहे थे कि फेडरेशन कप पूछा गया था। अगर फेड कप पूछा गया था तो आपका आंसर था टेनिस, अगर फेडरेशन कप पूछा गया था तो आपका आंसर था फुटबॉल। एक स्टूडेंट बोल रहा था कि रणजी ट्रॉफी भी पूछा गया है। अगर पूछा गया था रणजी ट्रॉफी तो आपका आंसर था क्रिकेट। क्रिकेट से एसोसिएट है रणजी ट्रॉफी, ये आप याद रखें। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा गया था वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को लेके। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का जो हेडक्वार्टर है वो है जनेवा में, और इसके बेसिकली डायरेक्टर जनरल पूछे गए थे, यानी इस ऑर्गेनाइजेशन के जो हेड हैं करंट टाइम में वो पूछे गए थे, ये हैं टेड्रोस अधानोम। टेड्रोस अधानोम। और ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये बनी थी 7 अप्रैल को 1948 को, इसीलिए हर साल वर्ल्ड हेल्थ डे भी मनाया जाता है 7 अप्रैल को, ये भी आप याद रखें। वर्ल्ड हेल्थ डे भी मनाया जाता है हर साल 7 अप्रैल को, क्योंकि इस दिन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का गठन हुआ था, ये आप याद रखें जनेवा में हुआ था, और जनेवा में ही हेडक्वार्टर है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का, ये भी आप याद रखें। बिहू फोक डांस के बारे में पूछा गया था। बिहू जो फोक डांस है ये है असम राज्य का, असम राज्य का। चौरा चौरी इंसिडेंस के बारे में एक क्वेश्चन पूछा गया था, ये कब हुआ था? ये हुआ था 5 फरवरी 1922 को। 5 फरवरी उन्नीस को उन्नीस सौ बाईस को हुआ था चौरा चौरी इंसिडेंस। कहाँ है ये प्लेस? ये है यूपी में। यूपी में एक प्लेस है जिसका नाम है चौरा चौरी, यहाँ पे एक इंसिडेंस हुआ था जो हुआ था 5 फरवरी 1922 को। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है जम्मू एंड कश्मीर के, वो किसे अपॉइंट किया गया है? ये अपॉइंट किया गया है मनोज सिन्हा को। मनोज सिन्हा को अपॉइंट किया गया है as the lieutenant governor of Jammu and Kashmir. इससे पहले कौन थे? वो थे जीसी मुर्मू। जीसी मुर्मू जो थे ये पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर बने थे जम्मू एंड कश्मीर के, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, सो ये भी आप याद रखें। अब क्या है, ये जो जीसी मुर्मू हैं अभी अभी इनको कैग अपॉइंट किया गया है, comptroller and auditor general of India appoint किया गया है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा गया था to how many players Arjun award given in the year 2020। 2020 में जो अर्जुन अवार्ड है वो कितने प्लेयर्स को दिया गया है? ये दिया गया है 27 प्लेयर्स को। 27 प्लेयर्स ऐसे हैं जिनको अर्जुन अवार्ड दिया गया है 2020 में, और 5 प्लेयर ऐसे हैं जिनको राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया गया है, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, ये भी आप याद रखें। इन पांचों के नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइए। इसके साथ साथ आप ये भी लिख के बताइए वो कौन सी गेम से एसोसिएट हैं, यानी पर्टिकुलर जो प्लेयर है उनकी जो गेम है उनका नाम भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। जो national sports national sports award को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए एक कमेटी बनी थी जिसके चेयरमैन बने थे मुकुंदकम शर्मा, मुकुंदकम शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कौन सी यूनिवर्सिटी है जिसके द्वारा मक्का ट्रॉफी जीती गई है, यानी मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी जो है इसको किसके द्वारा जीता गया था? इस ट्रॉफी को जीता था पंजाब यूनिवर्सिटी ने, जो कि लोकेटेड है चंडीगढ़ में, पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़।
किसान सहाय योजना जो है ये स्कीम है किस राज्य की है? ये स्कीम है गुजरात राज्य की, गुजरात राज्य। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा गया था पत्ता चित्रा के बारे में। पत्ता चित्रा जो है ये आर्ट फॉर्म है किस राज्य का है? ये आर्ट फॉर्म है उड़ीसा राज्य का। उड़ीसा राज्य का पेंटिंग फॉर्म है जिसका नाम है पत्ता चित्रा, ये आप याद रखें, पेंटिंग फॉर्म उड़ीसा। नीति आयोग के बारे में भी एक क्वेश्चन पूछा गया था। नीति आयोग से आपसे क्वेश्चन किस प्रकार का पूछा जा सकता है, ये पूछा गया था। नीति आयोग जो है इसकी फुल फॉर्म बेसिकली पूछी गई थी। नीति आयोग की जो फुल फॉर्म है वो है National Institute for Transforming India, National Institute for Transforming India. और इसके जो चेयरमैन होते हैं वो होते हैं हमारे देश के प्रधानमंत्री जो हैं नरेंद्र मोदी जी, और वाइस चेयरमैन जो होते हैं इसके वो हैं राजीव कुमार, और इसके जो सीईओ हैं वो हैं अमिताभ कांत। और इसको पहले प्लानिंग कमीशन बोलते थे, प्लानिंग कमीशन बोलते थे पहले नीति आयोग को, बट 1 जनवरी 2015 को इसको रीनेम किया गया था, इसका नाम रखा गया था नीति आयोग का। इसका पुराना नाम भी पूछा जा सकता है, इसका पुराना नाम है प्लानिंग कमीशन, ये भी आप याद रखें। नेक्स्ट पूछा गया था कैग से रिलेटेड। कैग का आर्टिकल बेसिकली पूछा गया था। कैग का जो आर्टिकल है Comptroller and Auditor General of India का, ये है आर्टिकल 148। और करंट टाइम में जो कैग इंडिया के वो हैं जीसी मुर्मू, इनके द्वारा रिप्लेस किया गया था जी राजीव महर्षि को, यानी जीसी मुर्मू ने अभी अभी रिप्लेस किया है राजीव महर्षि को। काफ़ी स्टूडेंट बोल रहे थे कि, कि तीन कैपिटल पूछी गई हैं, तीनों शिफ्टों में अलग अलग एक कैपिटल पूछी गई है। एक पूछी गई थी टर्की की कैपिटल, टर्की की जो राजधानी है वो है अंकारा, और नाइजर की जो राजधानी है वो है नियामे, और थाईलैंड की जो राजधानी है वो है बैंकॉक। नाइजर जो है इसको आपको नाइजीरिया के साथ कंफ्यूज नहीं, बिल्कुल नहीं करना है। जो नाइजीरिया देश है ये अलग देश है, इसकी जो राजधानी है वो है अबूजा। अबूजा जो है ये है राजधानी ऑफ नाइजीरिया, और नाइजर की राजधानी है नियामे। दोनों को कन्फ्यूज नहीं करना है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा गया था, dash is the study of causes and effects और इंजरी, यानी इसमें किस चीज़ की स्टडी होती है। Dash is the study of causes, यानी इस प्रकार की जो स्टडी होती है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको बोला जाता है पैथोलॉजी। पैथोलॉजी जो है ये है study of causes and effects और injury, pathology. First time national anthem जो है ये कब गाया गया था? ये गाया गया था 27 दिसंबर 1911 को। काफ़ी स्टूडेंट बोल रहे थे कि नेशनल सॉन्ग के बारे में पूछा गया है, पहली बार नेशनल सॉन्ग जो है हमारा उसको कब गाया गया था? उसको गाया गया था 1896 में। दोनों में से आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछा गया हो तो आपने देखना है, ध्यान से रखना है। अगर नेशनल सॉन्ग पूछा गया था तो आपको नेक्स्ट शिफ्ट में नेशनल एंथम पूछा जा सकता है, जो गाया गया था पहली बार कोलकाता सेशन में जो हुआ था 27 दिसंबर 1911 को, ये आप याद रखें। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा गया था, in which state has the maximum density of population, यानी एक किलोमीटर वर्ग में कितने लोग जो हैं वो रहते हैं उसको बोलते हैं डेंसिटी। सबसे जो ज़्यादा मैक्सिमम है वो है बिहार। बिहार में एक किलोमीटर जो है उसमें 1106 लोग रहते हैं, ये आप याद रखें। और जो सबसे कम जो डेंसिटी है वो है अरुणाचल प्रदेश की, एक किलोमीटर में अप्रॉक्सीमेटली 17 लोग रहते हैं ओनली, ये रहते हैं अरुणाचल प्रदेश में, ये आप याद रखें। ये है मिनिमम, ये है मैक्सिमम। बिहार में 1106 एक किलोमीटर में और अरुणाचल प्रदेश में ओनली 17 एक किलोमीटर में। दोनों क्वेश्चन याद रखिए, इंपॉर्टेंट है, पूछा बिहार वाला गया था। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा गया था, Who is the appointed as the new chief information commissioner of India, यानी सीआईसी जो है अभी अभी किसे अपॉइंट किया गया है? ये अपॉइंट किया गया है वाई के सिन्हा को, यानी यशवर्धन कुमार सिन्हा, इनको अपॉइंट किया गया है as a new CIC chief information commissioner of India. एक पूछा गया था पाला डायनेस्टी जो है इसके जो फाउंडर हैं वो कौन है? इसके लास्ट रूलर जो है वो है रामपाल, और इस डायनेस्टी को फाउंड किया था गोपाला ने। गोपाला ने फाउंड की थी पाला डायनेस्टी को, गोपाला, और लास्ट जो रूलर हैं वो है रामपाल। एक क्वेश्चन पूछा गया था which ruler is also known as mental ruler या फिर मैड किंग भी बोला जाता है, यानी कौन से शासक हैं, कौन से किंग है जिनको मैड किंग के नाम से यानी पागल राजा के नाम से भी जाना जाता है। ये कौन से राजे हैं? ये हैं राजा मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक जो हैं इनको पागल राजा का टाइटल भी दिया जाता है, मोहम्मद बिन तुगलक। मनिका बत्रा से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था, मनिका बत्रा जो हैं इनका स्पोर्ट बेसिकली पूछा गया था, कौन से स्पोर्ट से एसोसिएट हैं? ये खिलाड़ी हैं टेबल टेनिस की, टेबल टेनिस से एसोसिएट है Manika Batra, table tennis. Servants of Indian society ये जो बुक है इसको लिखा किसने है? Servants of Indian society book को लिखा है गोपाल कृष्ण गोखले ने। गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा बुक लिखी गई है servants of Indian society, Gopal Krishna Gokhale. Next पूछा गया था which of the following is the captain of Chennai Super Kings, यानी सीएसके जो है इसके जो करंट टाइम में एज अ कैप्टन है वो कौन है? ये है एम एस धोनी, महेंद्र सिंह धोनी, ये आप याद रखें एम एस धोनी। तानसेन जो है ये पूछा गया था बेसिकली तानसेन जो है अकबर को के कोर्ट से पहले कहाँ पर काम करते थे, ये पूछा गया था। तानसेन जो है अकबर के कोर्ट से पहले कहाँ पर काम करते थे? ये थे एक अकबर के कोर्ट से पहले स्वामी हरिदास के कोर्ट में, स्वामी हरिदास के कोर्ट में काम करते थे तानसेन अकबर के कोर्ट में काम करने से पहले, ये आप याद रखें। ये काफ़ी गहराई में क्वेश्चन पूछा गया था स्वामी हरिदास। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा गया था पतंग के बारे में। पतंग जो है ये है फेस्टिवल किस राज्य का है? ये राज्य का है गुजरात राज्य का। गुजरात राज्य का एक फेमस फेस्टिवल पूछा गया था जिसका नाम था पतंग। एक क्वेश्चन पूछा गया था where will Paralympics be conducted, यानी पैरालंपिक्स जो होंगे वो कहाँ होंगे, ये पूछा गया था। 2020 में होंगे टोक्यो में, और जो 2022 में होंगे वो होंगे बीजिंग में, और जो 2024 में होंगे वो होंगे पेरिस में, ये आप याद रखें। 2020 टोक्यो, 2022 बीजिंग और 2024 होंगे पेरिस में, ये आप याद रखें। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा गया था which disease is caused by the immune system destroying the cells in the pancreas that make penicillin, यानी कौन सा डिसीज है जो कि कारण बनता है जब इम्यून सिस्टम जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है उस समय कौन सा डिसीज जो है वो हो सकता है, ये है disease diabetes. Diabetes. Father of chemistry के बारे में पूछा गया था। फादर ऑफ केमिस्ट्री जो है वो कहा जाता है एंटोन लेवोसियर को। एंटोन लेवोसियर जो है इनको कहा जाता है फादर ऑफ केमिस्ट्री, ये क्वेश्चन पूछा गया था। एक क्वेश्चन पूछा गया था who has appointed as a brand ambassador of e bike go. E bike go एक कंपनी है, इनके द्वारा अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? इनके द्वारा अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है हरभजन सिंह को। हरभजन सिंह को अपॉइंट किया गया है as a brand ambassador by the e bike go, Harbhajan Singh जो कि एक क्रिकेट खिलाड़ी हैं।
हरभजन सिंह। एक पूछा गया था यूपीआई, यानी जो यूपीआई है इसको किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? यूपीआई को लॉन्च किया था एनपीसीआई ने। एनपीसीआई जिसके द्वारा वेरियस प्रकार के, जैसे हमारे पास रुपए का जो डेबिट कार्ड है उसको भी लॉन्च किया गया था एनपीसीआई के द्वारा, ये भी पूछा जा सकता है। क्रेडिट कार्ड वगैरह, डेबिट कार्ड वगैरह वो सभी जो इंप्लीमेंट करते हैं वो करते हैं एनपीसीआई। रुपए कार्ड जो है ये लॉन्च किया गया था एनपीसीआई के द्वारा, ये भी क्वेश्चन बन सकता है अगली Shifts में, सो याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आरटीजीएस की फुल फॉर्म। आरटीजीएस जो है इसमें पूछा गया था जो जी है इसकी फुल फॉर्म बेसिकली पूछा गया था। आरटीजीएस जो है इसकी फुल फॉर्म जो है वो है real time gross settlement. Real time gross settlement. पहली जो किसान ट्रेन है इसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। पहली जो किसान ट्रेन है ये चली थी महाराष्ट्र से बिहार तक, और कौन कौन से प्लेस से चली थी? ये प्लेस था देवलाली टू दानापुर। देवलाली जो है ये है महाराष्ट्र में, दानापुर जो है ये लोकेटेड है बिहार में। इन दोनों को कनेक्ट किया गया था, इन दोनों प्लेसेस को पहली किसान ट्रेन के द्वारा। एक क्वेश्चन पूछा गया था डेविड मलन के बारे में। डेविड मलन जो है ये हैं एक फेमस क्रिकेटर, किस देश से बिलोंग करते हैं? ये बिलोंग करते हैं इंग्लैंड देश से। इंग्लैंड देश से बिलोंग करते हैं डेविड मलन। ये पूछा गया था कौन से देश से हैं? ये हैं इंग्लैंड देश से। एक क्वेश्चन पूछा गया था आर्टिकल 219 के बारे में। आर्टिकल 219 जो है ये एसोसिएट है oath and affirmations by the जजेस ऑफ the high court, यानी उच्च न्यायालय के जो भी जजेस होते हैं इनकी ओथ और अफर्मेशन जो है इसका सारा प्रोसेस वगैरह है वो लिखा गया है आर्टिकल 219 में, ये आप याद रखें आर्टिकल 219। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा गया था top state in the ease of doing business index. Ease of doing business index जो है इसमें टॉप जो राज्य है, पहला राज्य जो है नंबर वन राज्य वो कौन सा है? इसमें जो टॉप राज्य है वो है आंध्र प्रदेश, सेकंड जो रैंक है वो है यूपी का, उत्तर प्रदेश का, थर्ड जो रैंक है वो है तेलंगाना का। टॉप थ्री याद रखिए आप। पूछा जा सकता है जो सेकंड नंबर आया है वो किसका है, उसका आंसर होगा यूपी। थर्ड जो प्लेस आया वो है तेलंगाना का, पहला है आंध्र प्रदेश का। एक क्वेश्चन सरयू रिवर के बारे में पूछा गया था, आप कन्फर्म करके कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो कि पर्टिकुलर जो क्वेश्चन था वो क्या पूछा गया था सरयू रिवर के बारे में। एक क्वेश्चन पूछा गया था डेप्यूटी गवर्नर ऑफ आरबीआई के बारे में। आपको चार ऑप्शन दिए गए थे, पूछा गया था दिए गए चार ऑप्शन में से कौन से डेप्यूटी गवर्नर नहीं है। जो करंट टाइम में गवर्नर है आरबीआई के वो हैं चार, और जो गवर्नर होते हैं वो होते हैं एक, यानी कि इनके आगे चार डेप्यूटी गवर्नर होते हैं। ये आप याद रखें, एक होते हैं गवर्नर जो हैं हमारे प्रेजेंट टाइम में शक्तिकांत दास, और जो आरबीआई के जो डेप्यूटी गवर्नर होते हैं वो होते हैं चार। जो चार हैं उनके नाम भी आप याद रख सकते हो, एम राजेश्वर राव, एम डी पात्र और एम के जैन और बी पी कन्नन को। ये चार पर्सन है जिनको अपॉइंट किया गया है डेप्यूटी गवर्नर ऑफ आरबीआई। ये याद रखिए आप, चार होते हैं, ये भी पूछा जा सकता है कितने होते हैं deputy governor reserve bank of India में, उसका आंसर होगा चार। एक क्वेश्चन पूछा गया था निजामुद्दीन चिश्ती के बारे में। निजामुद-, निजामुद्दीन चिश्ती दरगाह जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है, इसकी लोकेशन बेसिकली पूछा गया था। इसकी जो लोकेशन है वो है दिल्ली में, दिल्ली।
एक क्वेश्चन पूछा गया था अंबेर फोर्ट के बारे में। अंबेर फोर्ट जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है? अंबेर फोर्ट जो है ये जयपुर में लोकेटेड है और जयपुर लोकेटेड है राजस्थान में। उसमें पूछा था सिटी, उसका आंसर था जयपुर। एक क्वेश्चन पूछा गया था रानी लक्ष्मीबाई के हस्बैंड का नाम पूछा गया था। रानी लक्ष्मीबाई जो हैं इनके हस्बैंड का जो नाम है वो है राजा गंगाधर राव नावेलकर। ये हैं हस्बैंड ऑफ रानी लक्ष्मीबाई, राजा गंगाधर राव नावेलकर, ये आप याद रखें, ये हैं हस्बैंड रानी लक्ष्मीबाई के। एक क्वेश्चन पूछा गया था आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो है एएसआई, इसके जो प्रेजेंट टाइम में डायरेक्टर जनरल अपॉइंट हुए हैं वो कौन हुए हैं? ये हुए हैं वी विद्यावती। वी विद्यावती जो हैं इनको अपॉइंट किया गया है as the director general of archaeological survey of India. ये सारे के सारे जो हैं जीएस और करंट अफेयर्स से क्वेश्चन थे जो हमने काफ़ी सारे कवर किए हैं इस वीडियो के माध्यम से। अगर आपके पास इनके अलावा क्वेश्चंस हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो। अदरवाइज आप चौरासी तीन सौ अठहत्तर चौरंजा जीरो उनानवे ये व्हाट्सएप नंबर है, इस पर भी आप क्वेश्चन जो हैं अदर क्वेश्चंस उनको शेयर कर सकते हो। इनके अलावा क्वेश्चंस अगर आपके पास हैं तीनों शिफ्टों में किसी भी शिफ्ट के तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी बता सकते हो, अदरवाइज आप व्हाट्सएप पर भी शेयर कर सकते हो। अब डिस्कस करते हैं कंप्यूटर अवेयरनेस के जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो किस प्रकार के पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन पूछा गया था कौन सा शॉर्टकट की है जो कि यूज़ किया जाता है किसी सेल को डिलीट करने के लिए एक एक्सेल शीट में। एक्सेल शीट में जो वेरियस प्रकार के सेल्स होते हैं इनको डिलीट करने के लिए कौन सा शॉर्टकट की है जो यूज़ किया जाता है, ये है control plus minus. Control plus minus, ये जो माइनस का साइन है इसको हम कंट्रोल के साथ प्रेस करेंगे तो हमारे जो सेल होंगे इनको डिलीट हो जाएगा, यानी ये डिलीट हो जाएंगे एक्सेल शीट में। ये आप याद रखें, कंट्रोल प्लस माइनस सिंबल। एक क्वेश्चन पूछा गया था डिफ़ॉल्ट फॉन्ट जो है एम एस वर्ड में वो कितना है। मिनिमम डिफ़ॉल्ट फॉन्ट जो है वो है आठ पॉइंट, और जो मैक्सिमम डिफ़ॉल्ट की बात है यहाँ पे अगर पूछा जाए मैक्सिमम कितना कर सकते हैं वो अलग आंसर बनेगा। यहाँ पे पूछा गया था डिफ़ॉल्ट फॉन्ट जो है वो कितना होता है। डिफ़ॉल्ट फॉन्ट साइज जो है एम एस वर्ड में वो है बहत्तर मैक्सिमम, और जो मिनिमम है वो है आठ। मैक्सिमम हम कितना भी कर सकते हैं और मिनिमम हम वन तक कर सकते हैं, ये हम अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, बट जो बाय डिफ़ॉल्ट होता है वो होता है आठ मिनिमम, मैक्सिमम होता है बहत्तर। मॉडम की फुल फॉर्म पूछी गई थी। मॉडम जो है ये स्टैंड करता है मॉड्यूलेटर डिमॉड्यूलेटर, मॉड्यूलेटर डिमॉड्यूलेटर, ये है फुल फॉर्म ऑफ मॉडम। एक क्वेश्चन पूछा गया था maximum number of columns in M S Word, यानी एम एस वर्ड में जो रोज होती हैं ये तो अनलिमिटेड होती हैं, बट यानी ये जो कॉलम्स होते हैं इनकी संख्या पूछी गई थी मैक्सिमम कितनी हो सकती है। ये मैक्सिमम हो सकते हैं सिक्सटी थ्री, तिरसठ हो सकते हैं मैक्सिमम। एक क्वेश्चन पूछा गया था एपीआई के बारे में। एपीआई की जो फुल फॉर्म है बेसिकली वो पूछा गया था। एपीआई की जो फुल फॉर्म है वो है application programming interface, application programming interface. एक क्वेश्चन पूछा गया था एम आई सी आर के बारे में। एम आई सी आर जो है इसकी फुल फॉर्म बेसिकली पूछा गया था। इसमें पूछा गया था सी की जो फुल फॉर्म है वो क्या है। इसमें सी की जो फुल फॉर्म है वो है करेक्टर। मैं आपको पूरी बता देता हूँ, magnetic ink character recognition, magnetic ink character recognition, ये है full form of M I C R.
एक क्वेश्चन पूछा गया था, who is the father of C language. C language जो है इसके जो पितामह है वो किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है डेनिस रिची को। डेनिस रिची को कहा जाता है फादर ऑफ सी लैंग्वेज। विश्व का पहला सुपर कंप्यूटर जो है इसका नाम पूछा गया था। विश्व का पहला सुपर कंप्यूटर जो था वो था C D C six six double zero. ये था जो विश्व का पहला सुपर कंप्यूटर था। और इंडिया का जो पहला सुपर कंप्यूटर था वो था परम एट थाउजेंड, परम आठ हज़ार, ये आप याद रखें। और इसको बाद में रीनेम किया गया था, इसका रीनेम करके बाद में नेम रखा गया था क्रे वन। यानी क-, अ, अगर आपको ऑप्शन में सी डी सी चार सौ नहीं होगा तो आपको क्रे वन ऑप्शन में दिया गया होगा। ये जो क्रे वन, अ, जो है नाम, ये सेमर क्रे जो है इनके नाम पे रखा गया है। सेमर क्रे के द्वारा इसको बनाया गया था बेसिकली, ये आप याद रखें। सेमर क्रे को कहा जाता है फादर ऑफ सुपर कंप्यूटर, ये भी आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा गया था, any error in the computer program is known as, यानी अगर कंप्यूटर प्रोग्राम में कोई एरर आ जाता है, गलती आ जाती है, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोला जाता है बग। बग बोला जाता है जो एरर आता है कंप्यूटर प्रोग्राम में, बग। एक क्वेश्चन पूछा गया था, अगर हम फॉन्ट स्टाइल को चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए हम कौन सा शॉर्टकट की प्रेस करेंगे? उसका जो आंसर था वो था control plus shift plus P. Control plus shift plus P जो है ये हम शॉर्टकट की प्रेस करेंगे जब हम फॉन्ट स्टाइल को चेंज करना चाहते हैं। एक शॉर्टकट की और पूछी गई थी, कौन सी शॉर्टकट की है जो कि हम यूज़ करते हैं लाइन ब्रेक करने के लिए, यानी लाइन को बीच में से तोड़ने के लिए एम एस वर्ड में कौन सा शॉर्टकट की है जो हम यूज़ करते हैं, ये है shift plus enter. Shift plus enter. इसके अलावा एक क्वेश्चन पूछा गया था रो हाइड के बारे में, यानी अगर हम रो को हाइड करना चाहते हैं उसके लिए हम कौन सी शॉर्टकट की प्रेस करेंगे, वो है control plus nine, control plus nine. मैं आपको बता देता हूँ जो कॉम, अ, अगर पूछा गया है रो हाइड तो अगली शिफ्ट में हो सकता है कॉलम हाइड के बारे में भी क्वेश्चन पूछा जाए। कॉलम को हाइड करने के लिए जो शॉर्टकट की प्रेस करते हैं वो है control plus zero, control plus zero. एक शॉर्टकट की और पूछा गया था कॉलम को सिलेक्ट करने के लिए, यानी कॉलम जो है उसको सिलेक्ट करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की है जो कि हम प्रेस करते हैं, ये है control plus space, control plus space. अगर हम रो को सिलेक्ट करना चाहते हैं उसके लिए शॉर्टकट की है shift plus space, shift plus space. पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर पूछा गया था, पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर जो है वो है ENIAC, electronic numeric integrated and computer, ये है पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर। अगर पूछा जाए कि पहला बिजनेस कंप्यूटर कौन सा था, वो था यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर, जो है हमारा यूनिवैक। सो ये थे सारे के सारे क्वेश्चंस जिसमें हमने जीए, जीएस और करंट अफेयर्स के साथ साथ कंप्यूटर को कवर किया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल Wifi Education को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, ताकि इस तरह की जो डिटेल में वीडियोस होती हैं वो आपको सबसे पहले हमारे चैनल पर अवेलेबल करवाई जाएँ सबसे पहले। इसलिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि अगली भी जो Shifts होंगी उनकी आपको एनालिसिस अच्छे से प्रोवाइड की जाए।
अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल Wifi Education से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अदरवाइज आप Wifi Education के नाम पर सर्च करके भी टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके सभी पीडीएफ्स को वहां से डाउनलोड कर सकते हो। इससे पहले जो 27 नवंबर का जो रिव्यू था उनको सभी क्वेश्चंस को कंबाइन करके पीडीएफ की फॉर्म में अपलोड कर दिया गया है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप उस वीडियो, वीडियो की पीडीएफ भी देख सकते हो। वहाँ पर टेलीग्राम पर उस पीडीएफ को भी शेयर कर दिया गया है। अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए अलग से वीडियो जो है वो कल रिकॉर्ड की गई थी, उसको भी आप जरूर देख सकते हो। इसके अलावा अगर आपके पास इनसे अलावा क्वेश्चंस हैं तो आप इस व्हाट्सएप नंबर पर सेंड कर सकते हो, चौरासी तीन सौ अठहत्तर चौरंजा जीरो उनानवे। अगर जो शिफ्ट वाले एग्जाम स्टूडेंट्स अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप अपने जो क्वेश्चंस होंगे मेमोरी बेस्ड उनको आपको इस नंबर पर सेंड जरूर करना है कल को, यानी कल जो शिफ्ट होगी उसके लिए जो क्वेश्चंस होंगे तो आपने इस नंबर पर मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस को सेंड जरूर करना है ताकि अदर स्टूडेंट्स का इससे फ़ायदा हो सके। सो, इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching, take care, good bye, God bless you all, keep supporting Wifi Education. आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। So thank you so much.